राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप अपने परिजनों की जिंदगी को प्यार से भर देंगे। आज का दिन परिवार के साथ बिताने का है। आपके परिजन आपके प्यार को सराहेंगे। आज आपकी दोस्ती में भी और मजबूती आएगी। आप अपनी ऊर्जा और समय का प्रयोग अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने में करेंगे।
राशि मेष रोमांस।
आज आप एक साथ के बहुत करीब अपने को खिंचता हुआ पाएंगे। इस साथी ने हाल ही में आपसे मदद मांगी थी। वह अब दोनों के बीच प्रेम की परिस्थितियां पनप सकती हैं। आगे बढ़कर देखिए क्या होता है।
राशि मेष करियर।
आज कार्यक्षेत्र में समय शुभ रहेगा। आप अपने काम से अपने बॉस व ग्राहकों को खुश कर सकेंगे। अपना व्यवहार पूरी तरह से सभी के साथ अच्छा रखें ताकि किसी को भी शिकायत का कोई मौका ना मिले।
राशि मेष फाइनेंस।
आज आप ये तो विचार कर ही लीजिए कि आपको किस तरह की बचत योजना में अपना पैसा लगाना है। अगर कई सारे अच्छे विकल्प सामने हों तो किसी आर्थिक सलाहकार से सलाह ले लीजिए और आपके लिए जो सबसे बढ़िया विकल्प हो उसी में पैसा लगाइए।
राशि मेष हेल्थ।
आज आपको सड़क दुर्घटनाओं से बचकर रहना होगा और अगर आप मोटरसाइकिल चालक हैं तो बेहद सावधानी की जरूरत है। वाहन सावधानी से चलाएं। अगर आप समझदार हैं तो सड़क दुर्घटना होने से बचा सकते हैं और ये आप पर निर्भर करता है।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आप आत्मविश्लेषण के मूड में हैं। आप सोचेंगे कि आप जिंदगी में कहां तक सफल हुए हैं और इसके लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी है। आप ये भी सोचेंगे कि अब आगे जिंदगी आपको कहां ले जाएगी। इस आत्मविश्लेषण से आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफलता मिलेगी। अपनी सफलताओं के लिए अपने आप को शाबाशी दीजिए।
राशि वृष रोमांस।
आपके शांत व रोमांटिक जीवन में अपने साथी के साथ कुछ मतभेद हो सकते हैं। इन अवांछनीय परिस्थितियों से निपटने के लिए यदि आप अपने साथी को प्यार भरी निशानी देंगे तो वह अचूक इलाज साबित होगा, जिससे आपसी प्रेम फिर से उमंगे भरने लगेगा।
राशि वृष करियर।
यदि आपने किसी नवीन नौकरी के लिए आवेदन दिया है तब आज कोई शुभ समाचार अपेक्षित है। यदि आपने आवेदन नहीं दिया है तो आज का दिन उस आवेदन को भरकर भेज देने का है। आज के दिन अपनी आजीविका को लेकर किसी न किसी नवीन योजना का श्री गणेश कीजिए।
राशि वृष फाइनेंस।
अगर आप व्यवसाय में हैं तो आज कोई नई योजना शुरू करने से पहले सावधान रहें। कोई ऐसा काम तो आज कतई शुरू न करें जिसमें मोटी लागत आ रही हो, क्योंकि आज का दिन ऐसा काम शुरू करने के लिए ठीक नहीं है। या तो कोई ऐसा काम शुरू कीजिए जिसमें लागत मामूली हो, या फिर अच्छे निवेशक के साथ काम शुरू करने के लिए कुछ दिन रुक जाइए।
राशि वृष हेल्थ।
अगर आप मोटापे से ग्रस्त हैं तो आप इसे रोकने के लिए नई शुरुआत कर सकते हैं। आप वजन घटाने के बाद न केवल मोटापे से छुटकारा पा सकेंगे, बल्कि जीवन का आनंद भी ले सकते हैं। ये बदलाव आपके जीवन को अच्छा बना देंगे।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आप खुद को काम के बोझ तले दबा हुआ पाएंगे। ये परेशानियां काम और घर दोनों से संबंधित हो सकती हैं। आज आपको शांत रहकर अपनी प्राथमिकताएं तय करनी होंगी। पूरी कोशिश करें कि आप काम और घर दोनों में से किसी को भी नजरअंदाज ना करें। इससे सब कुछ जल्दी ही ठीक हो जाएगा।
राशि मिथुन रोमांस।
किसी सामाजिक समारोह में आज आपको अपनी पसंद का पार्टनर मिलेगा। उसका साथ आपको अपार खुशी देगा। वो आपकी जिंदगी में हर पल सुख दुख में आपका साथ देगा। इसीलिए इस रिश्ते को बढ़ाने के समय और मन लगाएं, परिणाम अच्छा हो सकता है।
राशि मिथुन करियर।
किसी सरकारी प्रबंधकीय पद को प्राप्त करने की इस समय प्रबल संभावना है। खासतौर से अगर आप आईएएस में जाना चाहते हैं तो सही पद की खोज करें और इसके लिए अपना आवेदन भेज दें। आपको इंटरव्यू के लिए जरूर बुलाया जाएगा। और ये तो आपको पता ही है कि नौकरी पाना आपके लिए कभी भी कठिन नहीं रहा है।
राशि मिथुन फाइनेंस।
अगर आप शेयर बाजार में काम कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपका आर्थिक पक्ष आपके लिए मजबूत बना रहेगा। आज के दिन आप काफी सुरक्षित महसूस करेंगे।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज आपको काफी समय से चलती आ रही बीमारी परेशान कर सकती है। अभी वो आपको छोटी समस्या लग सकती है, मगर आज आपने इस बीमारी पर ध्यान नहीं दिया तो बाद में ये भयंकर रूप ले सकती है। आज आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा, इसलिए ध्यान रहे आप भोजन करें, धूम्रपान और शराब से दूर रहें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज के लिए आपका मूल मंत्र है विश्वास। आपको ये जानने की कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने ही प्रियजनों को, जो कि आपसे प्यार करते हैं, पर विश्वास करने में हिचक क्यों रहे हैं, बल्कि आपको अपने परिजनों और नजदीकी दोस्तों पर पूरा भरोसा करना चाहिए। अपने रिश्तों में शक को न आने दें।
राशि कर्क रोमांस।
आज आप प्यार को महसूस करेंगे। आपके अंदर शक्ति व उत्तेजना का संचार होगा। मन साथी के बारे में सोचकर डोलेगा। अपनी भावनाओं को कुछ नियंत्रित करें, किंतु जीवन के प्रति जो उत्साह प्रेम लाया है उसका आनंद भी उठाएं।
राशि कर्क करियर।
आज आप पाएंगे कि आपका कार्यक्षेत्र बदल गया है या फिर आपने कोई नई नौकरी कर ली है। ये किसी नई शुरुआत का समय है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। इस बदलाव से परेशान न हो, इससे आपको लाभ ही होगा और आपको अपने लक्ष्य के और नजदीक जाने में मदद मिलेगी।
राशि कर्क फाइनेंस।
इन दिनों अर्थ जगत में भड़कीले विज्ञापनों वाले व्यावसायिक निवेश से बचने का प्रयास करें, परंतु अगर आप इसके प्रत्येक पहलू को परख सकें और आपके अनुसार यह खरा साबित हो तो आप निवेश कर सकते हैं। आज इसमें लाभ होने की अधिक संभावनाएं हैं। आज आपके सम्मुख जो भी व्यवसाय के नए अवसर आएंगे उससे आप उम्मीदें कर सकते हैं, परंतु आप उन्हीं पर आश्रित होकर निश्चिंत न हो जाएं, बल्कि सोच समझकर कदम उठाएं।
राशि कर्क हेल्थ।
यह संकेत है कि अगर आप किसी पेट की बीमारी से परेशान हैं तो आज आपको उस बीमारी से निजात मिल जाएगी। अभी आपका पेट नाजुक है, इसलिए अपने खान पान पर नजर रखें। अगर आप अच्छा खाएंगे तो आप अच्छा महसूस करेंगे।
राशि सिंह ओवरव्यू।
बुरा वक्त आज आपका इम्तिहान लेगा, लेकिन आप परेशान न हों, आप विजय प्राप्त करेंगे। आज चाहे जो कुछ भी मुश्किल आ जाए, आप आसानी से हर समस्या का समाधान ढूंढ लेंगे। आज आप किसी भी तरह की समस्या का सामना करने के लिए तैयार हैं। ये आपका साहस है जो आपको कभी हारने नहीं देता। अपना साहस बनाए रखें।
राशि सिंह रोमांस।
अगर आप किसी शादी को लेकर बातचीत कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल है। कोशिश करने से पुरानी सारी अड़चनें दूर हो सकती हैं और आपके मन के अनुकूल परिणाम प्राप्त हो सकता है।
राशि सिंह करियर।
उच्च अधिकारियों से आप खुशखबरी की उम्मीद कर सकते हैं। आपने अपनी संस्था के लिए जो कड़ी मेहनत की थी, अब उसका फल आपको जरूर मिलेगा। ये लाभ किसी भी रूप में मिल सकता है, जैसे कि तारीफ, प्रमोशन, विदेश यात्रा, तनख्वाह में वृद्धि या फिर अपने विभाग में जो बदलाव आप चाह रहे थे वो भी मिल सकता है। आपको जो मिल रहा है उसे पूरी खुशी से स्वीकार करें।
राशि सिंह फाइनेंस।
आज आपको लगेगा कि आपकी संस्था आपको काम के सिलसिले में विदेश भेजना चाह रही है, हालांकि आप थोड़े हिचक रहे हैं, पर बेहिचक विदेश जाने की तैयारी करें। विदेश में निवेश संबंधी आपका कोई भी कामकाज फायदेमंद साबित होने वाला है। जो काम अभी शुरू होने वाले हैं सब आपकी मेहनत का सही फल देंगे।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आपका व्यायाम करने का मन होगा। आप फिर से पहले वाले रास्ते पर आ जाएंगे। अब वो समय आ गया है जब आपको वापस उसी आकार में आना होगा। आज वो दिन है जब आपको चुनना होगा कि आप अपना समय कैसे व्यतीत करेंगे। अगर आप जिम में 30 मिनट भी रहेंगे तो आप बेहतर महसूस करेंगे। घर में 30 मिनट व्यतीत करने से अच्छा है आप जिम में काम करें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
अपने कौशल व हिम्मत से आप अपने रास्ते में आने वाली सभी परेशानियों को हल कर लेंगे। आपकी इन खूबियों का जादुई असर होगा, वह सारी परेशानियां खुद ही खत्म हो जाएंगी। अपना उत्साह बनाए रखें, क्योंकि इसी से आपकी सारी परेशानियां खत्म हो सकेंगी।
राशि कन्या रोमांस।
आज आप फैसला करेंगे कि अपने साथी के साथ संबंध लंबे समय तक चलाएं अथवा नहीं। अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने व निर्णय लेने के लिए ये उत्तम समय है।
राशि कन्या करियर।
आज आपको अपने कुशल कार्य प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जा सकता है। इससे आपको ज्यादा मेहनत व लगन से काम करने की प्रेरणा मिलेगी, लेकिन इस प्रशंसा को अपने सिर पर न चढ़ने दें। अगर आप इसमें सफल रहे तो आपको लाभ ही होगा। संप्रेषण कला में निपुण मैनेजर भी अपने काम को पूरी कुशलता से पूरा कर पाएंगे।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज आपको जमीन जायदाद, व्यावसायिक प्रतिष्ठान आदि खरीदने से लाभ हो सकता है, क्योंकि इस प्रकार का खरीदने बेचने का चलन आजकल व्यवहारिक हो गया है। इस प्रकार के व्यवसाय में अचानक लाभ होने की संभावना बन सकती है। यदि आपके पास ऐसी किसी संपत्ति को खरीदने का अवसर आ रहा है तो आप उसे जल्दी खरीद लें। आज आप लंबे अरसे से जमीन जायदाद, भवन जैसी अचल संपत्ति का विज्ञापन देख रहे हों तो देर ना करें, उसे जल्दी खरीद लें।
राशि कन्या हेल्थ।
अगर आपको हाई और लो ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो आज आप अपनी स्थिति में बेहतर बदलाव महसूस करेंगे। इस बदलाव को एक चिन्ह मान सकते हैं जो आपको सही दिशा की ओर ले जा रहा है। इस बदलाव का इंतजार आप बहुत पहले से करते आ रहे थे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आपको लगेगा कि आप बहुत व्यस्त और कुछ परेशान हैं। ये समय थोड़े बदलाव का है जिसके कारण आप कुछ परेशान रहेंगे, लेकिन ध्यान रखें कि ये बदलाव ही आपके लिए नए अवसरों के द्वार खोलेगा और आपकी सोच के दायरे को बड़ा कर देगा। आज कितनी भी मुश्किल चुनौती को स्वीकार करने से न डरें।
राशि तुला रोमांस।
आज आप थोड़ा निराश और उदास अनुभव करेंगे क्योंकि आपने जिसे दिल दिया उसने उसका अनुकूल उत्तर नहीं दिया। आपको उसने मना नहीं किया, पर जिस गर्मजोशी, उमंग और जल्दबाजी की आपको उससे आस थी वो नहीं मिली। धीरज रखें और अपने जज्बातों पर लगाम लगाएं, सफलता मिलेगी।
राशि तुला करियर।
कार्यक्षेत्र में आपको अपनी सीमाओं को जानना चाहिए। अगर काम आपकी सोच के अनुसार ना भी चले तो भी परेशान ना हो। ये सारी परेशानियां अस्थायी हैं जो कि समय के साथ अपने आप ही खत्म हो जाएंगी। आपकी मेहनत और लगन आपके करियर को बहुत ऊंचाइयों पर ले जाएगी और आपको बहुत लाभ होगा।
राशि तुला फाइनेंस।
आपके व्यवसाय में वृद्धि हुई है, लेकिन आप उसके अनुरूप अधिक तेज कार्य नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन आपके द्वारा हाल ही में उठाए गए ठोस कदम के लिए आप धन्यवाद के पात्र हैं। इन दिनों आप दर्द एवं शरीर में जलन का अनुभव कर सकते हैं। ये आय के दृष्टिकोण से आपके लिए समुचित समय है, अतः अपने कार्य की गति तीव्र करें।
आपको ये जानकर प्रसन्नता होगी कि आपका बैंक खाता नकद रुपयों से भरा है।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपको अपने स्वास्थ्य का ज़्यादा ध्यान रखना होगा, जैसे सिर दर्द, जोड़ों का दर्द। यह सब आपकी लापरवाही के कारण ही है। ये ज़रूरी है कि आप सुबह टहलने जाएँ, व्यायाम करें, ताकि यह सब सुधारा जा सके।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आप किसी ऐसी गतिविधि में भाग ले सकते हैं जो आध्यात्म से वास्ता रखती है। इससे आपको खुशी व संतुष्टि मिलेगी। इससे आपका सही मार्गदर्शन हो सकेगा, इसलिए इसका पूरा लाभ उठाएँ। अगर आपकी इच्छा हो तो आप किसी तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपके किसी खास व्यक्ति के साथ मिलने के संकेत हैं। बाहर निकलकर सामाजिक मेलजोल करें। अपने जज्बातों को ऊँचा बनाए रखें। आपका पार्टनर आसपास हो सकता है। उसके साथ नए रिश्ते की पूरी संभावना है।
राशि वृश्चिक करियर।
आज आपको कुछ लोगों से थोड़ा सावधान रहना होगा। आपके आसपास कुछ नकारात्मक लोग हैं जो आपके बारे में नहीं सोचते। वो शायद आपको उच्च अधिकारियों की नज़र में गिराने की कोशिश करें। आप सावधान रहें और किसी भी विवाद में ना पड़ें। बस अपने करीबी दोस्तों पर ही भरोसा करें।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आर्थिक मामलों में आपको अच्छे नतीजे मिलेंगे। आर्थिक मामलों में आपकी लगातार मेहनत रंग लाएगी। अपनी अच्छी सफलता के लिए अच्छी योजना बनाकर चलना बेहतर होगा। अपनी हिम्मत बनाए रखें, कड़े कदम उठाएँ, मेहनत करते रहें और धैर्य भी रखें। फिर देखिए, दुनिया आपकी मुट्ठी में है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज किसी भी तरह की दुर्घटना से बचने की कोशिश करें। किसी भारी सामान को उठाते समय या फिर चिकने फर्श पर चलते समय बेहद सावधानी की ज़रूरत है। आज किसी भी तरह का आलस ना करें, वरना इसका परिणाम और दिनों की अपेक्षा चुनौतीपूर्ण हो सकता है। अगर आप कोई भी कार्य ध्यान और लक्ष्य साध कर करेंगे तो ये आपके लिए अच्छा होगा।
राशि धनु ओवरव्यू।
कुछ समय से आपके घर पर छोटी छोटी बातों को लेकर झगड़े हो रहे हैं, लेकिन आज आपने इन झगड़ों को खत्म करने की ठान ली है। आज अपने प्रयासों से आप ये कर ही डालें। जब आप सबको एक साथ ही घर में रहना है तो फिर लड़ाई करके क्यों रहा जाए? कोशिश करें कि सब एक दूसरे के साथ मिलकर रहें।
राशि धनु रोमांस।
कुमारों, आज आप ऑनलाइन किसी से मिल सकते हैं। लंबी दूरी पर रहने वालों के बीच रिश्ता बनने की पूरी संभावना है। आगे बढ़ें और खोज जारी रखें। जिसके साथ बात कर रहे हैं, उसके बारे में सावधानी रखें। किसी अजनबी से मिलना आपकी सुरक्षा का संकेत नहीं है। सुरक्षित रहकर ऑनलाइन पर मेलजोल बढ़ाएँ।
राशि धनु करियर।
आपकी संप्रेषण कला, आत्मविश्वास तथा आकर्षक व्यक्तित्व आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में अपनी कुशलता दिखाने में मदद करेंगे। हालांकि आपको अपनी बात मनवाने व अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। परेशानी में आसानी से काम कर पाने की आपकी क्षमता सभी को प्रभावित करेगी।
राशि धनु फाइनेंस।
जो लोग घर खरीदना चाह रहे हैं उनके लिए आज का दिन भाग्यशाली है। आज बिना किसी भागदौड़ के मनचाहा घर मिल जाएगा। घर खरीदने के लिए अगर कर्जा लेना चाह रहे हैं तो आज आवेदन करने का अच्छा दिन है। जो भी हो, घर खरीदने के मामले में आज आपको बड़ा अच्छा फल दिखेगा।
राशि धनु हेल्थ।
तनाव स्तर में आए सकारात्मक बदलाव की वजह से आज आप अच्छा महसूस करेंगे। अच्छा और संतुलित भोजन, आराम और कुछ व्यायाम आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। जो लोग पाचन क्रिया की परेशानी से जूझ रहे हैं वो आज देखेंगे कि इस परेशानी के लक्षण खत्म हो जाएंगे और फिर से आप अच्छा महसूस करने लगेंगे।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सहायता करेंगे, इससे आपको खुशी मिलेगी। आज आपके लिए रिश्ते बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे, फिर चाहे वो रिश्ता आपसे हो या उनसे जिन्हें आप जानते भी नहीं। आपको अपनों के साथ समय बिताने से प्यार का एहसास होगा।
राशि मकर रोमांस।
आज प्रेम में आपको निराशा मिल सकती है। आप समझते हैं कि प्रयासों के बाद भी आप प्रेम के क्षेत्र में सफलता नहीं पा रहे हैं। अपने आप को चिंता मुक्त कर थोड़ा समय दीजिए। आप जितने सच्चे और सहज रहेंगे उतना ही लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे।
राशि मकर करियर।
आज आप पाएंगे कि आप अपने काम और रुचि के मध्य अच्छा संतुलन स्थापित कर पाएंगे। आपको अपने समस्त विचारों को एकत्रित कर उनका सृजनात्मक उपयोग करना चाहिए। अपनी प्रतिभा देखकर आप स्वयं भी आश्चर्य करेंगे।
राशि मकर फाइनेंस।
आज आप खुद ही सावधान रहेंगे क्योंकि आप जानते हैं कि किसी आर्थिक समस्या की भविष्यवाणी तो की नहीं जा सकती और ना ही वो बताकर आती है। जैसे कार का एक्सीडेंट हो जाए या पानी की कोई पाइप ही फट जाए, जो भी हो आपको तो आर्थिक नुकसान उठाना ही पड़ा ना। इसलिए ये ध्यान रखें कि ऐसे आने वाली मुसीबतों से निपटने के लिए आपके पास पर्याप्त धन तो होना ही चाहिए।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप राहत की सांस ले सकते हैं क्योंकि आज आपकी सेहत और मूड दोनों ही बढ़िया रहने वाले हैं। आज आप पूरे दिन खुश रहेंगे, मगर लापरवाही ना करें व अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए व्यायाम जरूर करें।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
घर पर बनी अशांति आज आपको चिंता के दो चार पल दे सकती है। अपने गुस्से को काबू में रखने की पूरी कोशिश करें, फिर चाहे घर की अशांति का कारण आप ना भी हों तो भी मानसिक शांति के लिए अपनी भावनाओं पर काबू रखें।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप अपने आप को अपने साथी से हुई गलतफहमियों से आहत महसूस करेंगे। अपने साथी द्वारा कही गई बात को ध्यानपूर्वक सुनें, जो कि आपके हित के लिए है। गलतफहमी का कारण आपके किसी मित्र का अनावश्यक हस्तक्षेप भी हो सकता है। अपने मित्र की बातों पर ध्यान न देकर अपने साथी के प्रति वफादार बने रहें।
राशि कुंभ करियर।
वित्तीय क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का समय सही नहीं है। आप अपने ही बनाए हुए लक्ष्यों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है कि ये आपकी ओर से कम काम किए जाने की बात हो। अपने लक्ष्यों को पूरा करें।
राशि कुंभ फाइनेंस।
चाहे आप किसी संस्था के साथ जुड़े हैं, चाहे अपने व्यवसाय से, आज आपकी आमदनी बढ़ेगी। जो लोग काम के सिलसिले में यात्रा पर निकल रहे हैं तो समझिए पूरा दिन यात्रा में ही बीतेगा। अगर आप ट्रैवल व्यापार में हैं तो समझिए कि इस व्यापार से आपको खूब आमदनी होने वाली है।
राशि कुंभ हेल्थ।
मदिरा पान से दूर रहें। हो सकता है आज आपको मानसिक तनाव रहे, इसलिए शराब के बारे में ना सोचें। घर पर ही रहकर आराम करें और खुद को बुरी आदतों का शिकार ना बनने दें।
राशि मीन ओवरव्यू।
बहुत लंबी प्रतीक्षा के बाद कानूनी लड़ाई का फैसला आपके हक में रहेगा। अब आप चैन की सांस ले सकते हैं। आपके वकील की सलाह अब काम आएगी। परिस्थिति को ध्यान से समझें और जरूरी कदम उठाएं। इस कानूनी मुद्दे को अब पूरी तरह से खत्म कर दें।
राशि मीन रोमांस।
आज का प्यार आपकी जिंदगी को बदल सकता है। आपकी जिंदगी जोश से भर जाएगी। अपने नए पार्टनर के साथ आनंद करने के लिए घूमने का प्लान बनाइए। ये प्लान एक दूसरे को जानने के साथ-साथ दोनों को नजदीक लाने में सहायक होगा। इसके साथ किसी रोमांटिक दोस्त के साथ रहने से आप अपनी बात बिना संकोच कह सकेंगे, जो कि आपकी रोमांस भरी जिंदगी को और ऊंचाई दे सकते हैं।
राशि मीन करियर।
आज आप मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं हैं, फिर भी चुनौतीपूर्ण स्थिति में आप सफल रहेंगे। ऐसा लग रहा है कि आजकल आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं और आज आपको अपनी मेहनत का फल जरूर मिलेगा। अपनी मेहनत से आप अपने तनावपूर्ण वक्त पर भी विजय पा सकेंगे।
राशि मीन फाइनेंस।
नई कार खरीदने की सोच रहे हैं तो आज का दिन अच्छा है। आज कार शोरूम में नई कार देखें और खरीद डालें। आपको लग रहा होगा कि कार के बिना जिंदगी में सुख नहीं है, तो आज ये खरीदारी कर ही लीजिए, मजा आ जाएगा।
राशि मीन हेल्थ।
अगर आप विद्यार्थी हैं तो आज आप कुछ परेशान रहेंगे। आप जो अपनी पढ़ाई पर घंटों बिता रहे हैं, उसका आपकी सेहत पर भी असर पड़ेगा। पढ़ते समय अपना मन न भटकाएं और बाद में आप महसूस करेंगे कि आपके पास सोने के लिए भी पर्याप्त समय है।